Hello friends, welcome to our YouTube channel astrology tips Hindi में। आज की वीडियो दौड़ते घोड़ों की तस्वीर वास्तु अनुसार किस दिशा में लगाएं, किस रंग के लगाएं, भूल से भी ना लगाएं ये तस्वीर। वास्तुशास्त्र में सभी दिशाओं का अपना एक अलग महत्व होता है। आपने कई लोगों के घरों में सात घोड़ों की दौड़ते हुए तस्वीर देखी होगी। क्या आप जानते हैं कि सात घोड़ों की तस्वीर का क्या अर्थ होता है? वास्तु अनुसार दौड़ते हुए सात घोड़ों की तस्वीर काफी शुभ मानी जाती है। दौड़ते घोड़ों को प्रगति और शक्ति का कारक माना जाता है और शास्त्रों में सात की संख्या को शुभ माना जाता है। इसलिए घर, ऑफिस में यह तस्वीर लगाना काफी शुभ होता है। इससे आपके व्यापार में तरक्की भी होती है। इस तस्वीर को बार-बार देखने से सकारात्मक ऊर्जा, प्रगति, खुशहाली और धन लाभ होता है तथा घर में सात घोड़ों की तस्वीर लगाने से घर में नकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश नहीं होता। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे तस्वीर में सात ही घोड़े क्यों होते हैं और वास्तु अनुसार इन सात घोड़ों का रंग क्या होना चाहिए और यह तस्वीर घर की किस दिशा में लगाई जानी चाहिए। इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल Astrology Tips Hindi में सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें, जिससे आपको हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। साथ ही बेल आइकन को भी जरूर क्लिक करें। तो चलिए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जानते हैं तस्वीर में सात ही घोड़े क्यों होते हैं। इसके पीछे का तर्क यह है कि शास्त्रों में सात नंबर को काफी शुभ माना गया है, जिससे तस्वीर में घोड़ों की संख्या सात ही रखी जाती है। शास्त्रों के अनुसार सात अंक सार्वभौमिक है और प्राकृतिक भी। कभी भी एक घोड़े की तस्वीर घर या ऑफिस में नहीं लगानी चाहिए, इससे नकारात्मक ऊर्जा का आगमन होता है। घोड़ों की तस्वीर लगाने से पहले एक बात का विशेष ध्यान रखें कि घोड़े सफेद रंग के हों, सातों घोड़े एक ही दिशा को दौड़ने वाले हों और सातों घोड़े प्रसन्न मुद्रा में हों। गलती से भी वह तस्वीर ना लगाएं जिसमें सातों घोड़े अलग-अलग दिशा में दौड़ रहे हों। साथ ही टूटी हुई घोड़ों की तस्वीर या धुंधी बिल्कुल भी ना लगाएं। अब जानते हैं सात घोड़ों की तस्वीर कहाँ और कैसे लगानी चाहिए। वास्तु अनुसार घर या ऑफिस में सात घोड़ों की तस्वीर घर या ऑफिस के मुख की दिशा के हिसाब से लगानी चाहिए। घोड़े की तस्वीर लगाने से पहले एक बात का ध्यान रखें कि घोड़ों का मुख हमेशा घर या ऑफिस के अंदर की ओर होना चाहिए, जिससे सकारात्मक ऊर्जा हमेशा घर या ऑफिस में आए। सबसे पहले जानते हैं अगर आपके घर का मुख पूर्व दिशा की ओर हो तो तस्वीर किस दिशा की ओर लगाएं। यदि आपके घर या ऑफिस के मुख की दिशा पूर्व की ओर हो तो घर में घोड़ों की तस्वीर दक्षिण दिशा की तरफ लगानी चाहिए। यदि आप किसी कारणवश घोड़ों की तस्वीर दक्षिण दिशा में नहीं लगा पा रहे तो इसे आप उत्तर दिशा में लगाएं, पर ध्यान रहे कि घोड़ों का मुख हमेशा घर के अंदर की ओर रहे। अब बात करते हैं यदि आपके घर का मुख पश्चिम दिशा की ओर हो तो घोड़ों की तस्वीर किस दिशा में लगाएं। यदि आपके घर या ऑफिस की मुख्य दिशा पश्चिम की ओर है तो घर में घोड़ों की तस्वीर दक्षिण की ओर लगाएं। यदि आप घोड़े की तस्वीर दक्षिण दिशा में नहीं लगा पा रहे हैं तो आप इसे उत्तर दिशा में लगाएं, लेकिन घोड़े का मुख पूर्व दिशा की ओर रखें। अब बात करते हैं यदि आपके घर का मुख उत्तर दिशा की ओर हो। यदि आपके घर या ऑफिस के मुख की दिशा उत्तर दिशा की ओर है तो घर में घोड़ों की तस्वीर पूर्व की तरफ लगानी चाहिए। यदि आप घोड़े की तस्वीर पूर्व दिशा में नहीं लगा पा रहे हैं तो इसे दक्षिण दिशा में लगाएं, पर ध्यान रहे कि घोड़े का मुख पूर्व दिशा की ओर रहे।
अब बात करते हैं यदि आपके घर या ऑफिस की मुख्य दिशा दक्षिण हो तो दौड़ते हुए घोड़ों की तस्वीर किस दिशा की ओर लगाएं। यदि आपके घर या ऑफिस की मुख्य दिशा दक्षिण की ओर है तो घर में घोड़ों की तस्वीर पूर्व की तरफ लगानी चाहिए। यदि घोड़ों की तस्वीर आप पूर्व दिशा में नहीं लगा पा रहे हैं तो इसे आप उत्तर दिशा में लगाएं, पर ध्यान रहे कि घोड़े का मुख पूर्व दिशा की ओर रहे। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो ये वीडियो अपने दोस्तों से शेयर करें और अपने विचार हमसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। आगे के ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के लिए आज ही Astrology Tips Hindi में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.